हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका बिगिनर सीरीज इन SketchUp के एक और बेहतरीन वीडियो में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, मैं आपके लिए बना रहा हूं एक बहुत ही बेसिक बिगिनर सीरीज, जिससे आप अगर आप फ्रेशर हैं इंटीरियर एक्सटीरियर डिज़ाइन के फील्ड में, थ्री डी विजुअलाइजेशन के फील्ड में, और अगर आप ये वीडियो को फॉलो कर रहे हैं तो ट्रस्ट मी, आने वाले कुछ दिनों में आप एक बहुत ही बढ़िया थ्री डी विजुअलाइजर बन सकते हो। तो जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका एक और वीडियो में। तो चलिए आज की वीडियो में हम देखेंगे कि SketchUp में कॉपी कैसे करते हैं, कॉपी क्या करना है और क्यों करना है, तो इन चीज़ों के बारे में जान लेते हैं आज। तो चलिए बिना देर किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कंपोनेंट का क्या काम है और कंपोनेंट कैसे काम करता है, ग्रुप क्या होता है, कैसे काम करता है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूं। तो चलिए मैं फटाफट आपको दिखाता हूं कि यहाँ पे आपको कॉपी कैसे करना है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, आपको पता है कॉपी करना बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो किसी भी सॉफ्टवेयर में हो। तो चलिए यहाँ पे भी कॉपी करने के कुछ तौर तरीके हैं, तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ से एक ऐसे बॉक्स ले लेता हूँ, ठीक है। ये देखिए हमारा बॉक्स आ गया है। अभी मैं इसको ऐसे ट्रिपल क्लिक करके ऐसे सिलेक्ट कर लेता हूं। आपको मैंने पहले भी बता दिया है कि अगर सिंगल क्लिक करेंगे तो फेस सेलेक्ट होगा, डबल क्लिक करेंगे तो उस फेस के साथ उसकी बॉर्डर सेलेक्ट होगी, यानी कि एज सेलेक्ट होगी, और अगर आप ट्रिपल क्लिक करेंगे तो पूरी की पूरी ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएगी। मैं करता हूं राइट क्लिक और कर लेता हूं इसको ग्रुप, और ग्रुप करने के बाद अभी हम आ जाते हैं इसको कॉपी करना है। तो कॉपी करने के लिए यहाँ पे क्या करना पड़ता है, अगर आप देखेंगे एडिट में जाकर तो ऑब्वियस सी बात है कॉपी मिल जाएगी और आपको पेस्ट मिल जाएगा और आप इसको यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। पेस्ट इन प्लेस भी है। पेस्ट इन प्लेस का मतलब होता है कि जहां से आपने कॉपी किया है पेस्ट वहीं पे हो जाएगा। लेकिन ये मेथड थोड़ा अपने को काम नहीं आएगा, ये जो एडिट COPY PASTE है ये थोड़ा सा अपने लिए यूजफुल नहीं है, क्योंकि अपने को किसी एक सीक्वेंस में कोई कॉपी करनी होती है, एक अलाइनमेंट में कॉपी करनी होती है। तो उसके लिए आपको करना क्या है, करना ये है कि अगर सपोज मान लीजिए कि आप इसको कॉपी करना चाहते हैं, चलिए मैं थोड़ा सा इसको पहले मूव कर लेता हूँ। और SketchUp का ये मुझे थोड़ा सा अच्छा लगता है कि आप किसी भी एक्सिस पे, आप यहाँ पे सेलेक्ट है लेकिन आप यहाँ से सेलेक्ट करके भी आप मूव कर सकते हैं, क्योंकि वो आपको अलाइनमेंट बहुत परफेक्ट मिलता है। अभी हम यहाँ पे आ जाते हैं और यहाँ से आप ऐसे कॉपी कर लीजिए। तो ये देखिए हमारी यहाँ से कॉपी हो रही है, और अगर आप चाहो तो ऐसे भी कॉपी कर सकते हो, ये देखिए यहाँ से भी पकड़ के कॉपी कर सकते हो। बस आपको ये ग्रीन लाइन फॉलो करना है अगर आप इधर हो तो, और अगर आप रेड एक्सिस में जा रहे हो तो आपको ये रेड लाइन फॉलो करना है। अदरवाइज क्या होगा कि ये लाइन आते ही आप समझ जाना कि गलत जगह पे हो रहा है। रेड लाइन आ रहा है मतलब कि आप परफेक्ट हो। और ये देखिए आप इस तरीके से भी कॉपी कर सकते हैं। तो आपको कंट्रोल प्रेस करना है और कोई भी एक पॉइंट पे क्लिक करना है एंड then उसको कॉपी कर लेना है। तो ये देखिए कंट्रोल और कॉपी किया मैंने। अगर मैं पूरी चीज़ों को कॉपी करना चाहता हूँ, इन पूरी चीज़ों को अगर मैं कॉपी करना चाहता हूँ तो करूंगा इसे सिलेक्ट और यहाँ पे जाएंगे मूव टूल में, प्रेस करेंगे कंट्रोल और जस्ट यहाँ पे लाके ऐसे लगा देंगे। ये देखिए बड़ा ही सिंपल है दोस्तों, बहुत ही सिंपल है, आप बहुत आसानी से इसको कर सकते हो। और अभी देखो मैं यहाँ पे चलो एक छत बना लेता हूँ, ठीक है, जैसे एक रूफ बना लेनी है मुझे सपोज, तो मैं यहाँ से एक ऐसे रूफ बना लेता हूँ। और सबसे पहले इसको ग्रुप कीजिए, ग्रुप नहीं करेंगे तो ये उसके साथ अटैच हो जाने का चांसेस तो हंड्रेड परसेंट है। और अभी आपको इसके अंदर जाना है और मैं इसको थोड़ा सा ऐसे ले लेता हूँ, आ जाइए बाहर। और अब मुझे इसको यहाँ पे रखना है, ठीक है, यहाँ पे रखना है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आपको करना क्या है, आप इसको सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पे आइए और आप इसको यहाँ पे पहले ऐसे मूव कर लीजिए। ये देखिए यहाँ पे है, अभी तो ये पूरी तरीके से ऊपर नहीं जा रहा है। अभी इसको ऊपर जाने के लिए तो आप कहीं से भी कर लो दोस्त, कोई टेंशन नहीं है। ये देखो ऐसे कर लो, जैसे रखना है रख लो। चलिए तो ये मेरा यहाँ पे हो गया, अभी आप देख सकते हैं। और अगर अभी आपको इस पिलर की कॉपी बनानी है तो सिंपल सी बात है, आप इसको ऐसे सिलेक्ट करें और सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ जाएं और यहाँ से इसकी कॉपी ऐसे बना लें। तो ये देखिए इसकी कॉपी बनके पूरी तरीके से तैयार है। अब एक चीज और आता है जो आपको जान लेना बहुत जरूरी है। सपोज मान लो कि आप यहाँ पे एक रेलिंग बना रहे हो, ठीक है, यहाँ पे सपोज आप एक रेलिंग बना रहे हैं, तो क्या करना है चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे सपोज मान लीजिए यहाँ पे मैं रेलिंग बना रहा हूँ, तो मैंने ऐसे एक कुछ ले लिया और लेने के बाद मैं सबसे पहले इसको क्या करूंगा कि सबसे पहले मैं डबल क्लिक करूंगा, राइट क्लिक करूंगा और इसको कर लूंगा मैं ग्रुप, इसके अंदर चले जाएंगे और यहाँ पे जाकर मैं इसको सबसे पहले कर लूंगा थोड़ा सा एक्सट्रूड, यानी कि पुल कर लिया मैंने। अब मुझे यहाँ पे एक रेलिंग बनानी है। तो देखो दोस्तों यहाँ पे एक बहुत ही खास चीज है जो आपको मैं बता देता हूँ कि कैसे आप प्रॉपर अलाइनमेंट के अंदर में कोई चीज बनाएंगे। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, इसको सिलेक्ट कीजिए, यहाँ पे जाइए और यहाँ से कंट्रोल प्रेस कीजिए और यहाँ लाके ऐसे छोड़ दीजिए, जहां पे भी आपको रखना छोड़ दीजिए, ठीक है, छोड़ दिया। अब इसको छोड़ने के बाद आपको करना है स्लैश प्रेस करना है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, स्लैश प्रेस करना है और स्लैश प्रेस करने के बाद आपको जितनी कॉपियां चाहिए उतनी यहाँ पे प्रेस कर दीजिए। जैसे अगर मैं यहाँ पे दस डाल दूं और एंटर कर दीजिए मॉर्निंग, तो जैसे आपने एंटर किया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और एक दस, तो इस तरीके से आपकी यहाँ पे एक पूरी तरीके से देखिए रेलिंग बन गई और वो भी इक्वल डिस्टेंस पे, ठीक है, वो भी इक्वल डिस्टेंस पे आपकी रेलिंग बन चुकी है। तो आपको जरा सा भी फिक्र करने की जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ करना क्या है, मैं एक बार फिर से दिखाता हूं आपको। आपको करना है इसको सिलेक्ट करना है, आपको कंट्रोल प्रेस करना है और आप यहाँ पे आ जाइए एंड स्लैश प्रेस कीजिए और आपको जितनी कॉपियां चाहिए उतनी आप यहाँ पे नंबर डालिए और एंटर कर दीजिए। और ये देखिए आपकी ये पूरी तरीके से कॉपी होकर तैयार है।
तो ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। अगर आप जब भी आप काम करोगे तो ये आपको बहुत ज़्यादा लगने वाला है, बहुत ज़्यादा काम आने वाला है, तो इसलिए आप इसको अच्छे से करना प्रैक्टिस। अगर नहीं करेंगे भाई तो फिर हो जाएगा प्रॉब्लम। जी हाँ, समझ गए। तो आपको, और मैं बता दूं आपको फ्रेंड्स, इतनी अच्छे से आपको समझाने वाला कोई नहीं मिलेगा। तो जी हाँ, चलिए अभी मैं इसको कर लेता हूँ थोड़ा सा, यस, चलिए ये हो गया अभी अपना कॉपी। और अभी अगर आप इसको सिलेक्ट करना चाहते हैं तो आप ऐसे पकड़ लीजिए और ऐसे सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ जाइए और कंट्रोल दबा के इसको कर लीजिए। तो ये पूरी की पूरी चीज़ें सेलेक्ट हो गई हैं और इसको कॉपी करके आपको जहाँ लगाना है आप वहाँ लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरीके से हम लोग करते हैं यहाँ पे कॉपी। और अगर सपोज मान लीजिए कि आपको अगर कुछ डिस्टेंस वाइज अगर नॉर्मल करनी है तो आप यहाँ से देख लो, आप जैसे यहाँ से करने जाओगे ना तो आप देख लो कि यहाँ पे ये रेड एक्सिस पे हम जा रहे हैं और ये कितनी डिस्टेंस है ये भी आप मेजर यहाँ से कर सकते हैं। ये देख लीजिए, तो आपकी जो डिस्टेंस है वो यहाँ से आपको मेजर हो जाएगी कुछ इस तरीके से। और फिर मैं यहाँ से जब कॉपी करूँगा तो वही डिस्टेंस अपने को करना है। जैसे अगर मान लीजिए कि अपने को दो फीट पे रखनी है तो आप सिर्फ 24 यहाँ पे करिए और एंटर कर दीजिए। लेकिन याद रहे अभी यहाँ पे एक आपको प्रॉब्लम होगा कि ये 24 कहाँ से हो रहा है, ठीक है, ये समझ लीजिए पहले। तो चलिए मैं ये समझाने के लिए आपको एक छोटा सा पहले बॉक्स बनाता हूं। एक पहले छोटा सा एक बॉक्स बना लेता हूं। जैसे सपोज मान लो कि मैं यहां पे एक बना लेता हूं बॉक्स, ये देखिए यहाँ पे बॉक्स बना लिया और मैं बॉक्स बना रहा हूं पांच इंच बाई पांच इंच की, ठीक है। ये मैंने एक पांच इंच बाई पांच इंच की बॉक्स बनाई हुई है, ठीक है। अभी आप देख सकते हैं। और मैं इसको एक बार डिलीट करता हूं और मैं थोड़ा बड़ा बना लेता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो मैंने यहां से बना लिया 20 इंच बाई 20 इंच की एक बॉक्स, ठीक है। अभी 20 इंच बाई 20 इंच की बॉक्स बनाई है मैंने और मैं इसको कर लेता हूं ऐसे। अभी आप ध्यान से समझिएगा, इसको ट्रिपल क्लिक कीजिए, राइट क्लिक करके मेक ग्रुप कर लीजिए। अभी अगर आपको प्रॉपर मेजरमेंट पे करनी है तो अगर आप यहां से कर रहे हैं और अगर आपको इनके बीच में अगर सपोज मान लीजिए कि 20 इंच की गैप देनी है या 30 इंच की गैप देनी है और अगर आप यहां से कॉपी कर रहे हैं तो आपको देना होगा 50, क्योंकि 20 तो इस बॉक्स का है, 20 इस बॉक्स का है और बीच में आपको 30 देना है, तो आप यहाँ पे 50 इंच कर दीजिए और ये देखिए आपकी 30 इंच की गैप आ गई है। अगर आप देखना चाहते हैं तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। डायमेंशन पे जाइए और यहाँ क्लिक कीजिए, यहाँ क्लिक कीजिए, ये देखिए आपकी पूरी 30 इंच की गैप है। लेकिन अगर आप वही 30 इंच की गैप देना चाहते हो और यहां से अगर आप कर रहे हो तो क्या करोगे, यहां से अगर आप कर रहे हो कॉपी तो आप क्या करोगे, अगर आपने यहां पे 30 इंच की ऐसी गैप दे दी तो जी बिल्कुल भी नहीं होगा, ये 10 इंच हो गया होगा। आप देख सकते हैं, आप यहां पे देख सकते हैं ये 10 इंच हुआ है। तो अगर आप यहां से करना चाहते हैं अगर सपोज यहाँ से भी आप कर रहे हैं तो देखिए ये तो अगर आपको यहाँ पे 20 इंच इधर से है ही, राइट, तो आपको यहाँ पे भी 50 की ही गैप देनी होगी। और अभी आप देख सकते हो यहाँ से भी आपको 30 इंच की गैप जो है वो आसानी से मिल रही है। ठीक है, तो ये देखिए 30 इंच की गैप आपको मिल रही है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको कॉपी, अ, समझ आ गया होगा कि कॉपी कैसे करनी है, कैसे इसकी सेटअप्स, अ, को भी मेजरमेंट के साथ कॉपी करनी है। तो ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी। तो चलिए इस वीडियो में रखते हैं बस इतना ही, और रिक्वेस्ट है आपसे अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए और हमारे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया हुआ है उसे ज्वाइन कीजिए और डायरेक्ट अपने फाइल, अपने प्रैक्टिस फाइल हमारे साथ शेयर कीजिए ताकि मैं आपको करता रहूं प्रॉपर गाइड। तो चलिए दोस्तों रखते हैं इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं यार तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस करिए और प्लीज अगर हो सके तो हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिए। इंस्टाग्राम पे हमारी आईडी है डिजाइनर ब्रजेश के नाम से। <laughs> जी हाँ दोस्तों, तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care and most important keep learning.